Hi friends, welcome on my YouTube channel. कैसे हैं आप? आज की वीडियो मेरी स्टूडेंट के Hair Cutting की है, जो कि मैं आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ। आप ये वीडियो देखिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको ये वीडियो कैसी लगी। लेकिन ये बेसिकली वीडियो बनानी तो मैंने काफ़ी देर से थी, जिसके लिए मैंने बहुत कुछ सोचा हुआ था, मगर मसला ये था कि मुझे बिज़ी होने की वजह से, टाइम ना मिलने की वजह से डिले पे डिले, डिले पे डिले ये CUTTING हो रही थी मेरी स्टूडेंट की। तो ये जो फ्रंट CUTTING है ये मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। ये CUTTING का बेसिकली मकसद ये है कि आपके बालों में अगर वॉल्यूम कम है तो आपके बालों में वॉल्यूम इस CUTTING से ज़्यादा नज़र आएगा और आपके बाल थोड़े से हेल्दी लगेंगे। लेकिन हर काम करने का एक प्रोसीजर है, हर काम करने का एक तरीका है, जो कि मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। और फ्रेंड, मैं आपको ये भी बताना चाहती हूँ कि आप इस CUTTING को देखिएगा और मुझे बताइएगा कि आपको कैसी लगी। CUTTING जब मैंने स्टार्ट की तो मसला ये था कि मेरे पास रिंग लाइट वगैरह नहीं थी, कोई चीज़ें नहीं थी, हालांकि मैंने बहुत कुछ सोचा था। तो मैंने, मुझे थोड़ा सा टाइम मिला तो मैंने कहा क्यों ना वीडियो बनाई जाए CUTTING की। तो मतलब कि हम लोग हर चीज़ में यही कहते हैं कि ये नहीं है, वो नहीं है, हम ये काम नहीं कर सकते, लेकिन आप सब कुछ कर सकते हैं। आ, कुछ ना भी हो तो आप वो काम कर सकते हैं, और जो कि मैंने किया है। और आप मुझे <laughs> बताइएगा कि ये मैंने काम जब किया है तो आपको इसमें किसी चीज़ की कमी लगी है। जी फ्रेंड्स, CUTTING मैंने स्टार्ट कर दी है। सबसे पहले मैंने सेक्शन किए हैं, आपने देखा है सेक्शन करके। ये अब मैं फ्रंट से जो है Layer Cutting करूँगी, पीछे से मैं U cutting करूँगी। और जो मैंने मिड सेक्शन इन बालों से वॉल्यूम बनाना है, अब मैंने Hair Cutting स्टार्ट की है। आपने सेंटर से बालों को दोनों सेक्शन, दोनों साइडों से बालों के सेक्शन लेने हैं और आपने CUTTING स्टार्ट करनी है। CUTTING करने पे आपने क्लाइंट से लाजमी पूछना है कि आप बता दें कि आपको लेंथ फ्रंट से कितनी चाहिए, क्योंकि उसी के आ, मतलब उसी आ, उसी सेक्शन से फिर बाकी CUTTING स्टार्ट होगी। तो मैंने अपनी स्टूडेंट से पूछा, उन्होंने कहा है कि जी इतनी ही चाहिए। अब STEP बाय STEP आपने लेयर्स CUTTING करनी है, जैसे कि मैं कर रही हूँ। फ्रेंड्स, ये जो काम है हम लोग भी बहुत ज़्यादा इसको मतलब करके, प्रैक्टिस कर कर के और कर कर के हम लोग यहाँ तक पहुँचे हैं। तो कोई भी काम है उसकी प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है। और ये देखें, मैं Layer Cutting कर रही हूँ फ्रंट से, और उसको बार बार आपने चेक करना है, कहीं से कोई भी कमी पेशी है तो उसको दोबारा से Hair Cut करना है।
और CUTTING आपने और जो भी काम करना है उसको बहुत एहतियात और आराम तसल्ली से करना है, क्योंकि आप अगर जल्दबाजी करेंगे तो आपकी Hair Cut ख़राब हो सकती है या आप कोई भी काम कर रहे हो तो वो ख़राब हो सकता है। इसके बाद मैंने पीछे से यू शेप की है, आप वी भी कर सकते हैं, यू भी कर सकते हैं, लेकिन यू मैंने इसलिए फ्रंट की है कि उससे वॉल्यूम ज़्यादा अच्छा लगता है बालों का, क्योंकि इनके बालों में ज़्यादा हेल्दी बाल नहीं थे, कम थे, तो यू शेप से ज़्यादा हेल्दी लगते हैं। अगर वी करेंगे तो फिर हेल्दी नहीं लगेंगे। उसके बाद मैंने दूसरे साइड के लेयर्स CUTTING स्टार्ट की है। आपने जो CUTTING दूसरी साइड पे की थी उसके साथ मैच करके आपने इस साइड की जो मैं अब कर रही हूँ, ये पता नहीं अब राइट बनता है कि लेफ़्ट बनता है, लेकिन यानी कि उससे मैच करके आपने उसी के उसी के साथ साथ जो CUTTING है वो लेयर्स CUTTING करनी है। उसके बाद आपने चेक करना है जैसे मैंने किया है कि बराबर है। और इसके बाद मैं पीछे से यू शेप कर रही हूँ। इसी तरह आपने बिल्कुल आराम तसल्ली से CUTTING करनी है। और फिर उसके बाद इस यू शेप को आपने नीट कर लेना। नीट करना बहुत ज़रूरी है, इसलिए कि नीट करेंगे तो आपके बालों में ज़्यादा अच्छी सफाई, मतलब आपके काम में ज़्यादा नीटनेस नज़र आएगी। और कोई बाल अगर CUTTING वाला रह गया तो वो भी CUTTING हो जाएगा। उसके बाद फ्रेंड ये जो मैंने सेक्शन किया था, बाल निकाले थे, इसमें मैंने स्टेप्स डालने हैं और STEP से यानी कि आपके बालों में वॉल्यूम आएगा और बहुत बहुत खूबसूरत ये CUTTING लगती है। अगर आपकी बालों में मतलब ड्राई भी ना हुआ हो तो भी ये CUTTING बहुत खूबसूरत लगती है। अब ये जो मैंने आ, मतलब सेक्शन लिया है, इससे जितने मैंने बाल काटने थे वो मैंने काटे हैं। उसके बाद दोबारा से फिर आपने उसको अच्छे से बालों को नीट करना है, यानी कि आपने हर काम में एक से दो तीन दफ़ा आपने उसको चेक करना है। उसके बाद STEP बाय STEP आपने थोड़े थोड़े बाल छोड़ने हैं और Hair Cutting यानी कि जो कर लेते हैं CUTTING उनको ज़्यादा पता होगा कि स्टेप्स के सेक्शन लेते जाना है, ठीक है। और ये देखें पीछे जो बाल हैं उनमें वॉल्यूम आ गया है और बीच में मेरी क्लाइंट आ गई थी तो मैं उनसे बात कर रही थी। इसके बाद फ्रेंड मैं ब्लो ड्राई करूँगी और ब्लो ड्राई की पार्ट टू है।